केरल के नवनियुक्त राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान साहब हमारे साथ हैं। सर, बड़ी जिम्मेदारी आपको दी गई है। सबसे पहले तो आपकी प्रतिक्रिया, क्या चुनौतियां होंगी, किस तरह से कामकाज करेंगे?
सर, ये चुनौती नहीं है, ये अवसर है अपने देश के उस राज्य की सेवा करने का जो राज्य बहुत ही प्रगतिशील है। वहाँ पर सत्तर में जब मैं यूनिवर्सिटी में था तब मैं पढ़ता था कि 80 प्रतिशत से ज़्यादा लिटरेसी रेट है। तो बड़े प्रोग्रेसिव लोग हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं। तो एक अपॉर्चुनिटी, और फिर हम बात करते हैं अपने देश की विविधताओं के बीच एकता की, तो मैं तो उत्तर प्रदेश में पैदा हुआ हूँ, दिल्ली में रहा हूँ ज़्यादा, बात मैं पूरे भारत की करता हूँ। तो मुझे एक उस तरह भी एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि जो बात मैं करता रहा हूँ उसको अब मैं, मुझे उसको एक्सपीरियंस करने का और उसको निहारने का, अप्रिशिएट और एडमायर करने का, India की जो डाइवर्सिटी में यूनिटी है उसका मौका मिलेगा मुझे।
जैसा आपने कहा लिटरेसी रेट बहुत हाई है केरल में और जो वहाँ के राजनीतिक समीकरण है वो भी बिल्कुल डिफरेंट है और राज्यों के मुकाबले, तो कैसे सर तालमेल बिठाएंगे? केंद्र में बीजेपी की सरकार है, केरल में कोई सरकार है, कैसे रहेगा?
कोई तालमेल नहीं, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं होती हमारे हाँ, बार बार प्रूव हो चुका है, हमारा बड़ी बहुत जीवंत लोकतंत्र है हमारा, जिसमें इसके लिए पूरा स्कोप है कि जहां जिसे लोग चुनेंगे वो सरकार चलाएगा।
एक सर आखिरी सवाल, राज्यपाल एक संवैधानिक पद है, लेकिन अब देखा जा रहा है कि राजनीतिक टिप्पणियां भी उन पर होने लगी है, तो उसको कैसे आप एडजस्ट करेंगे?
सर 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 ये कोई ख़ास बात नहीं है, ये कोई ख़ास बात नहीं है, और अब नहीं ये शुरू हुआ है, ये तो ये तो ये तो पहले से भी होता रहा है, ये कोई ख़ास बात नहीं है। और लोकतंत्र में इसकी इजाज़त होनी चाहिए, क्योंकि मानिए थोड़ी देर के लिए कि अगर अनुचित भी है आलोचना तो भी वो मुझे मुझे एक तरह से मौका देती है कि मैं और ज़्यादा सावधानियां बरतूं।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। तो थे आरिफ मोहम्मद खान का साफ तौर पर कहना है कोई चुनौतियां नहीं हो, विकास के लिए केरल को आगे बढ़ाने के लिए काम करेंगे। कैमरा पर्सन विवेक भट्टाचार्य के साथ प्रशांत त्यागी, स्वराज एक्सप्रेस, दिल्ली।